मुख्य मंत्री नितीश कुमार के विवादसरत बायान पर अब सियासी घमासान छुड़ा हुआ है आरजेडी ने मुख्य मंत्री नितीश कुमार के खिलाफ मोर्चा कुल दिया है दरसल बिहार विदानसभा के मौनसुन सत्य के दोरान बुदुवार को मुक्यमंद्री नितीश कुमार विपक्ष पर एक इस कदर भड़के हुए नजर आए कि हर कोई हैरान था उन्होंने आरजेडी की महिला विधायक देखा पास्वान से सदन में अभद्र शब्द भी कहे उन्होंने कहा कि महिला हो कुछ नहीं जानती हो CM के बिस बयान के बाद आरजेडी के विधायकों ने जोरदार हंगामा कर दिया पहले आपको नितीश कुमार का वो बयान सुनवाते हैं जिसके उपर विवाद हो गया है और जब सब लोगों को सपोर्ट किया गया पूरी सर्व सम्मती से अरे महिला हो कुछ जानती नहीं हो महिला को अरे बोल रही है कहां से आते इन लोगों के साथ जो है ये लोग कोई महिला को आगे बढ़ाया था अरे हम पांच के बाद नहीं महिला को बढ़ाया है बोल रही हो इसलिए हम को आ रहे हैं चुक्चा अब सुनो अरे ऐसे ही बोल रहे हैं अरे क्या हुआ सुनोगे नहीं हम तो सुनाएंगे और अगर आप नहीं सुनियेगा तो आपकी गल्ती है तो महिला को लेकर ये विवादित बयान नितीश कुमार ने दिया लेकिन इस से पहले भी पूर्वे नितीश कुमार की कई बार जुबान फिसली है लेकिन नितीश कुमार के इस बयान के बादना बिहार का सियासी पारा चड़ गया है RGD की विधायक है रेखा देवी जिन्होंने काया कि मुख्य मंत्री नितेश कुमार ने सदन में उनका अपमान किया है और मुख्य मंत्री को इस पर खेज जताना चाहिए इसके साथ ही आपको ये भी बताएं कि राबरी देवी ने काया कि नितेश कुमार और उनकी पाटी महिलाओं का मान सम्मान नहीं करती है देखिए हम लोग सदन के अंदर असदन के बाहर भी परदर्सम कर रहे थे आरच्छन के मुद्धा पर और उन्होंने एक बैग भड़क गए महलाओं पर कि महला आ गई है कहां से आ गई है कुछ जानती है हम आएं तब न महला आई है ऐसा नहीं है कि आप महलाओं को सारे महला को आप लाएं कि मुख मंत्री उमर के ख्याल से हमको लगता है कि अनाप सनाप बोल देते हैं पिछले बार भी सदन में बोले हैं अदिखे आज भी बोल दिये महला के साथ हमको मांग है कि इस तरह से महला को मने मुख मंत्री मान सम्मान दे और सदन में खेद ब्यक्त कर भी है जो तो माइला चाहा हुऊ हुआ जय परेगा।